अस्सलाम वालेकुम friends, this is ZIA Mughal, welcome to my YouTube channel THEGARDENINGHUB। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आपकी कटिंग्स, आपके plants, आपकी कंपोस्ट सब अच्छे से चल रही होंगी, आपके plants अच्छे से ग्रोथ कर रहे होंगे, कंपोस्ट वगैरह बन रही होगी। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे gulcheen के बारे में, plumeria के बारे में। इसकी आपने काफ़ी ज़्यादा कटिंग्स लगाई थी, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो वीडियो के एंड पे वो वीडियो शेयर कर दूंगा, वो वीडियो पिन कर दूंगा, वीडियो अटैच कर दूंगा, आप उसके ऊपर क्लिक करके वो वीडियो भी देख सकते हैं। आपका वो कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा कि हम plumeria को कटिंग से कैसे ग्रो कर सकते हैं। तो आज हम देखेंगे कि उसका क्या Result निकल के आया, कितनी कटिंग्स सक्सेसफुल हुई, कितनी कटिंग्स फेल हुई। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन लाजमी प्रेस कर लें, और gardening से रिलेटेड कोई भी हेल्प चाहिए हो तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, हम इंशाल्लाह उसके ऊपर भी सेपरेट वीडियो बना के आपकी वो टॉपिक भी क्लियर कर देंगे। आए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। जी तो दोस्तों, हमने काफ़ी ज़्यादा कटिंग्स ली थी अपने मदर प्लांट से। मैं मदर प्लांट भी दिखा देता हूँ आपको। ये पीछे हमारा एक मदर प्लांट भी लगा हुआ है plumeria का, तो इसके ऊपर भी काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है, इसकी ग्रोथ भी अच्छे से स्टार्ट हो गई है। जब हमने इसकी ऊपर से कटिंग उतारी थी तो इसके पत्ते भी बहुत कम थे, क्योंकि सर्दी का सीज़न था। तो सर्दी के सीज़न में आपको पता है कि पतझड़ का मौसम होता है, plants के पत्ते झड़ जाते हैं, plants स्ट्रेस में चले जाते हैं, plants का रेस्ट पीरियड शुरू हो जाता है। तो इसी वजह से उनके ऊपर पत्ते नहीं होते। तो जब हमने इसके ऊपर से कटिंग उतारी थी तो ये रेस्ट पीरियड में था। अब इसकी ग्रोथ भी अच्छे से शुरू हो गई है और इसके ऊपर भी फ्लावरिंग खूब अच्छे से हो रही है। तो इसके ऊपर से हमने कटिंग्स उतारी थी और कटिंग्स को सेपरेट सेपरेट पॉट्स में लगा दिया था ताकि ये भी आने वाले दिनों में plants बन जाएं और इनके ऊपर भी फ्लावरिंग हो और सेल बेस के लिए रेडी हो जाएं। तो आप देख सकते हैं इन सब की ग्रोथ अच्छे से शुरू हो गई है और इनके new new leaves, new new shooting और फ्लावरिंग बहुत अच्छे से स्टार्ट हो गई है। तो हमने जितनी भी कटिंग्स लगाई थी सब ही अच्छे से सक्सेसफुल हो गई हैं, सबकी की ग्रोथ अच्छे से शुरू हो गई है, सभी की रूटिंग, शूटिंग और फ्लावरिंग सभी चीज़ें अच्छे से शुरू हो गई हैं। तो कटिंग्स लगाने का एक फार्मूला मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपने 100% Result लेना है कटिंग्स का तो आपने एक टिप जो है वो उस पर हमेशा अमल करना है कि आपने जो भी कटिंग जिस भी जगह पे लगा दी है आपने बार बार उसकी जगह चेंज नहीं करनी, बार बार पोट को उठा के कभी इधर कभी उधर शिफ्ट नहीं करना। जिधर आपने एक बार कटिंग लगा के रख दी है आपने उसको तब तक नहीं हिलाना जब तक कि आपका प्लांट रेडी ना हो जाए, जब तक कि उसकी शूटिंग और उसकी रूटिंग दोनों अच्छे से स्टार्ट ना हो जाए। अगर आप plants को हिलाते रहेंगे तो उसकी रूटिंग और शूटिंग स्टार्ट होने में काफ़ी मसला हो सकता है और हो सकता है कि आपकी कटिंग जो है वो गल जाए, सक्सेसफुल ना हो सके।
तो इसलिए आपने ध्यान रखना है कि जो भी आपने प्लांट लगा लिया, जो भी कटिंग लगा ली, तो आपने बार बार उसको हिलाना नहीं, उसकी जगह चेंज नहीं करनी। तो इंशाल्लाह आप रिज़ल्ट खुद ही देख लेंगे कि मैंने आपको जो टिप बताई उसका आपको रिज़ल्ट क्या देख क्या नज़र आता है। और दूसरी अहम बात कि जब भी आपने प्लांट लगाना है, कटिंग्स लगानी है, तो उस सॉइल के अंदर आपने कोई भी खाद, कोई भी फर्टिलाइज़र ऐड नहीं करना, क्योंकि plants की आगे ही रूट नहीं है, तो अगर उनको फर्टिलाइज़र मिलता रहेगा तो हमारा प्लांट जो है वो गल सकता है। बग़ैर फर्टिलाइज़र वाली मिट्टी के अंदर कटिंग्स लगाया करनी है अपनी तमाम plants की। कटिंग्स लगा के कटिंग्स को हमेशा शेडी एरिया में रखें और टाइम टू टाइम उसके ऊपर पानी का शावर करते रहें। आपने अपनी कटिंग्स को वेट रखना है, ज़्यादा गिली भी नहीं रखना और बिल्कुल ही ड्राई भी नहीं करना, क्योंकि उनके साथ रूटिंग नहीं है तो उसको आपने ही पानी देना है, तो वही उसी पानी से ही उसने सर्वाइव करना है। तो आपने उसके पानी का भी अच्छे से ख्याल रखना है और धूप से भी उसको बचाना है, ताकि उसके अंदर जितना भी मॉइस्चर है वो बना रहे और उसकी शूटिंग शुरू होने में उसको हेल्प हो और ये ना हो कि धूप लगने की वजह से उसके अंदर का अपना ही मॉइस्चर जो है वो सारा का सारा ख़त्म हो जाए और हमारी कटिंग जो है वो सूख जाए। तो plumeria की हमारी सारी कटिंग सक्सेसफुल हो गई हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और ये सेल बेस के लिए अब रेडी हैं। तो इनका छोटे वालों का पोट चेंज कर दिया जाएगा और इस पोट में बारह इंच वाले पोट में या दस इंच वाले पोट में इनको लगा दिया जाएगा और इनको सेल बेस के लिए रख दिया जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको किसी भी चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए हो gardening से रिलेटेड तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो आपसे मुलाकात होगी इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। अपना ख्याल रखिएगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन लाजमी प्रेस कर लें।